हेलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग तू अल अप्यू अपने सब्रेक्ट पर रहे थे बी आई ओ सी एच त्री डबल वन अपना आज की वीडियो में जो टॉपिक होगा फर्स टॉपिक होगा कि आर्टिफीशियल सीड या सिंथेटिक सीड मतलब क्रित्रिम बीज या संसलेशित बीज ठीक है तो सबसे पहले अपने बढ़ते हैं कि आर्टिफीशियल सीड के बारे में किसने बताया था तो आर्टिफीशियल सीड का जो कंसेप्ट है वो प्रवाइड किया था मुराशीगे नहीं ठीक है आर्टिफीशियल सीड क्या हो seed किसकी help से बना सकते हैं जो somatic embryo होता है somatic embryo या kike brun इसके चारों और एक artificial seed coat का formation करके अपने artificial seed या synthetic seed का formation कर सकते हैं अब technique के base पर artificial seed है वो दो type के हो सकते हैं, जो first है वो है hydrated seed hydrated seed और second होता है desicated seed ठीक है? तो सबसे पहले अपने पढ़ते हैं hydrated seed के बारे में जिसे अपने हिंदी में कहते हैं jal yojit beije हिंदी में से अपने क्या बोलते हैं? jal yojit beije hydrated seed क्या होते हैं या इनका formation कैसे होता है तो इनके formation के लिए अपने को तीन चीजों की requirement होती है जो first है वो अपने पास एक somatic embryo होना चाहिए second अपने पास दो chemical होने चाहिए first है sodium alginate और जो third chemical है वो है calcium coloride ठीक है तो hydrated seed के formation के लिए अपने को ये requirement होती है somatic embryo चाहिए अपने पास sodium alginate और calcium chloride ये दो chemical होने चाहिए इनकी help से अपने artificial seed या hydrated seed का formation कैसे करती है तो method क्या होता है कि अपने पास एक burate होती है मालो इस प्रकार अपने पास ये एक burate है और एक है bigger ठीक है इस burate के अंदर अपने कौन सा chemical लेते है sodium alginate इस burate के अंदर जो chemical होगा वो कौन सा chemical होगा sodium alginate ठीक है और इस bigger के अंदर अपने chemical लेते है calcium chloride जो अपना दूसरा chemical है यहां पर जो chemical है वो है calcium कलोराइड ठीक है और अपने इस में जो अपना somatic embryo है वो यहां पर present होता है ठीक है तो होता क्या है कि जब इस sodium alginate की जो drop है जो बूंद है वो कहां पर आती है calcium chloride मे आती है मतलब जो नीचे बीकर है इस बीकर में कौन सा chemical है calcium chloride और अपना somatic embryo ठीक है जब इस sodium alginate की जो drop है वो किस पर गिरती है इस somatic embryo पर गिरती है तो होता क्या है कि मान लो यह अपना somatic embryo था और इस somatic embryo के चारों और किसका cover बन जाता है sodium alginate का आवरण बन जाता है फिर क्या होता है कि इसके चारों और जो sodium alginate है यह sodium alginate और calcium chloride यह दोनों आपस में क्रिया करके एक नए chemical का formation करते हैं जिसे अपने बोलते हैं calcium alginate ठीक है उसे अपने क्या बोलते हैं calcium alginate मतलब जो sodium alginate और calcium chloride आपस में क्रिया करके किसका formation करते हैं calcium alginate का तो इस somatic embryo के चारों और कौन से chemical का आवरण होता है calcium alginate का तो इस परकार अपने पास यहाँ पर यह अपना somatic embryo है और seed coat के रूप में जो यहाँ पर cover है यह cover किसका बना हुआ है calcium alginate का इस calcium alginate का formation कैसे हुआ है कि जो sodium alginate और calcium chloride थे यह आपस में reaction करके किसका formation करते हैं calcium alginate का जिसके कारनेक hard seed coat का formation हो जाता है जो hydrated seed है यह जो hydrated seed है जिसे अपने जल योजित बीज भी कहते हैं यह किस परकार के होते हैं यह sticky होते हैं मतलब चिप-चिपे होते हैं जैसे ही यह हवा के संपर्क में आती हैं तो यह सूखना शुरू हो जाती है तो इनको store करके रखना चाहिए और इनकी help से अपने जो new plant है वो grow करवा सकती है ठीक है तो इस परकार अपने पास एक hydrated seed का formation हो जाता है उस hydrated seed के चारों तरफ मतलब जो उसके बीच में समेटी कैमरे हो है उसके चारों और जो capsule का formation हुआ है वो किस chemical की help से हुआ है calcium alginate की help से एक term होती है embling कई बार exam में पूछा जा सकता है आपसे कि embling क्या होता है तो जब अपनी artificial seed या synthetic seed की help से new plant grow करवाती है तो उसे अपने क्या बोलते है embling जैसे naturally क्या होता है कि अपने पास जो natural seed होता है उस seed को अपने मिटी में बोते है और उससे एक new plant है वो grow हो जाता है लेकि embling क्या होता है कि जब अपने artificial seed से यहाँ पर seed कौन सा होगा artificial seed वो hydrated भी हो सकता है वो desiccated भी हो सकता है कि जब अपने artificial seed की help से new plant grow करवाती है तो उसे अपने क्या बोलते है embling बोलती है ठीक है और इस artificial seed के अंदर जो endosperm होता है या बुर्णपोश होता है जिससे जब seed germinate करता है तो उस time उसे बोजन की या nutrition की आफशकता होती है तो वो अपना nutrition किसे लेता है endosperm से तो इस artificial seed की अंदर जो endosperm होता है वो भी क्या होता है artificial होता है उसके endosperm में अपने जो PGR है वो भी अपने add कर सकते है ठीक है मतलब जो growth regulator है जिससे जो seed की या plant की growth होगी उन्हें भी अपने add कर सकते है या disease resistant के लिए और भी अपने chemical add कर सकते है तो इस परकार hydrated seed का formation हो जाता है इन तीन चीजों की help से मतलब सुमेटिक embryo calcium coloride और sodium alginate की help से ठीक है ये hydrated seed था दूसरे type का अपना seed है desiccated seed desiccated seed को अपने शुष्क वीजवी बहु सकते है इसका formation कैसे होता है कि सबसे पहले अपने पास क्या होने चाहिए सुमेटिक embryo इस सुमेटिक embryo को mature करने के लिए अपने किसकी help लेते हैं एप्सीसिक acid की help से अपने इस सुमेटिक embryo को mature कर लेते हैं और जब सुमेटिक embryo क्या हो जाता है mature हो जाता है या विक्सित हो जाता है फिर उसके चारों और एक polymer या बहुलक का आवर्ण बनाती हैं और उस polymer का नाम आपने याद रखना है या उस chemical का नाम आपने याद रखना है जो सुमेटिक embryo के चारों और और एक cover का formation करता है तो उस chemical का नाम होता है poly oxy ethylene glycol ठीक है यह chemical है poly oxy ethylene glycol जिसकी हलप से अपने इस somatic embryo के चारों और एक capsule का या cover का formation करते हैं ठीक है और इस परकार एक desiccated seed का formation हो जाता है ठीक है तो यह था अपना artificial seed या synthetic seed की इसका concept दिया था मुराशीगे ने अपने artificial seed की बनाते हैं क्योंकि कुछ plants के जो seed होते हैं वो non viable होते हैं उनमें germination की ability नहीं होती तो उस plant को अपने यह seed से grow करवाना चाहते हैं तो अपने पहले उस plant की somatic cell से किसका formation करना होगा somatic embryo का और फिर अपने उस somatic embryo से artificial seed या synthetic seed का formation कर सकते हैं तो technique के बेश पर दो type के artificial seed हो सकते हैं hydrated seed और desiccated seed hydrated seed sticky होते हैं चिपचिपे होते हैं और जो desiccated seed हैं वो शुष्क होते हैं hydrated seed का formation करने के लिए requirement क्या होती है somatic embryo, calcium chloride और sodium alginate ठीक है और इसमें जो somatic embryo के चारों और जो capsule होता है कवर होता है वो किसका बना होता है calcium alginate का और जो desiccated seed था उसके लिए किसकी requirement होती है somatic embryo, abscic acid और एक polymer था polyoxyethylene glycol तो artificial seed के बाद जो अपना next topic होगा वो होगा embryo rescue जिसे अपने हिंदी में बुर्ण बचाव या बुर्ण सुरक्षा भी बोल सकते हैं तो embryo rescue क्या होता है immature embryo को सबसे पहले आपने इसकी definition देखते हैं immature embryo को in vitro condition में culture करना या lab के अंदर culture करना क्या कहलाता है embryo rescue कहलाता है हिंदी में इसे अपने क्या बोलेंगे avixit बुर्ण को पात्रे तक्नीक द्वारा संवर्दन करना क्या कहलाता है embryo rescue कहलाता है तो अपने embryo rescue को क्यों करते हैं बुरुन का बचाव अपने क्यों करते हैं क्योंकि जब अपने प्लांट के अंदर इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिड़ाइजेशन इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिड़ाइजेशन करवाते हैं तो जो न्यू प्लांट अपने पास आता है उसके जो सीड होते हैं उसके seed किस प्रेकार के होते हैं? non-ve Stream किसी आफसेन्स किस की आफस्शक्ता होती है? Receive को nutrition की या बोजन की आफसेन्स के आफसेन्स होते है? वो अपना बोजन की से लेता है? अटार्स परण से या बूणपोस्च से? तो जब सीड के अंदर endosperm या गुरुणपोश ही नहीं होगा तो उस seed का germination कैसे होगा ठीक है तो interspecific hybridization जब अपने करवाते हैं plants के अंदर तो जो अपने पास seed आते हैं वो seed क्या आते हैं non viable होते हैं क्योंकि उनमें endosperm degenerate हो जाता है जिसके कारण जो embryo है या seed है वो germinate नहीं करवाता तो ऐसी condition में अपने को embryo को rescue करना पड़ता है जैसे यहां पर एक example है triticum का जब अपने cross करवाते हैं ccl के साथ तो यह कैसा hybridization है interspecific hybridization है तो किसका formation होता है tritical का formation होता है ठीक है मतलब यहां पर अपने बस दो प्लांट है एक यह plant है मानलो यह इसका flower है यह कौन सा plant है triticum इसका cross अपने किस के साथ करवाना है ccl के साथ जो दूसरा plant है मानलो अपने जो triticum है इसके pollen grain लिए और इसके pollen grain को अपने जो ccl की जो stigma होती है ccl की stigma की उपर अपने छिर्क नेते हैं ठीक है और बाद में यहां पर जो उसका ovule होता है ठीक है यहां पर क्या है उसका ovule जिसे seed का formation होगा तो इन डोनों में क्या हो जाता है निशेचन हो जाता है या fertilization हो जाता है इसके अंदर जो female gamete होता है तो होता क्या है कि fertilization के बाद जो इस ovule से seed बनता है वो seed क्या होते है, non viable होते है क्योंकि इन seed के अंदर जो endosperm होता है, वो नहीं होता endosperm क्यों नहीं होता क्योंकि जो treaticum होती है इसके अंदर दो gene होते है KR1 और KR2 ये दोनों gene क्या करते है कि जो इसका seed होता है जो यहां से सीड बनेगा, उस सीड में जो एंडोस्फरम होता है, उसको डीजनरेट कर देते हैं, जिसके कारण जो embryo और सीड हैं, वो germinate नहीं कर पाते हैं, तो embryo rescue करने के लिए अपने क्या करते हैं, कि जब अपने ये प्रागन करवाते हैं, या pollination करवाते हैं, तो उस pollination के 10 से 15 दिन के बाद ही, 10 से 15 दिन के बाद ही, इस ovule से, या इस ovule के अंदर जब fertilization होगा, या शेचन होगा, तो उसमें जो immature embryo होगा, मतलब जो avixit embryo होगा, उस immature embryo को अपने बाहर निकाल लेते हैं, और lab के अंदर artificial, जो nutrient medium होता है, उसके उपर अपने culture करते हैं, ठीके, तो इस परकार अपने embryo rescue करके, अपने उस embryo को बजा सकते हैं, ठीके, तो यह अपने example याद रखना है, एक interspecific hybridization का, कि ट्रेटीकम और सिकेल में, जब अपने cross करवाते हैं, तो किसका formation होता है, ट्रेटीकेल का, लेकि जब इन में दोनों में cross करवाएंगे, तो जो seed बनेगा, इस परकार का होता है, non-vival होता है, क्यों होता है, क्योंकि जो endosperm होता है, वो degenerate हो जाता है, वो degenerate क्यों होता है, ट्रेटीकम के जो दो gene है, dominant gene, KR1 और KR2 के गारण, तो अपने बचाने के लिए गया करते हैं, कि pollination के 10 से 15 दिन के बाद ही, जो immature embryo होता है, उसको अपने बा आज के दो टॉपिक थे, वो complete हो गए, फर्स्ट अपना टॉपिक था, artificial seed, या synthetic seed, और दूसरा अपना टॉपिक था, embryo rescue, ये दोनों ही टॉपिक exam के point of view से काफी important है, इन दोनों टॉपिकों में से जो question आते हैं, वो तो आते हैं, एक तो objective type, मतलब जो आपके new type होती है, उसम तो आपने कहा सकते हैं कि, ये तीन categories हैं, जहां से इन topic पर question पूछे जा सकते हैं, तो काफी important है इन दोनों ही topic, objective type question के लिए भी, दो number के question के लिए भी, और चार number के question के लिए भी, मतलब MC के लिए भी जो आपकी new type होती है, उसके लिए भी, और short जो question होते हैं, उनके लिए, तो next video जो होगी आपकी, उसमें अपने करेंगे, protoplast, culture और cybrid के बारे में, कि cybrid का formation कैसे होता है, तो next video में अपने ये दो topic होंगे, protoplast, culture और cybrid, ठीक है, यदि आपको इन topics में, जो आपको आज करवाई हैं, embryo rescue और artificial seed, इनमें कोई भी doubt हो, तो आप comment box में comment करके, पोच स